आप सभी को पता होगा एक jio की तरफ से एक पॉपुलर ऑफ़र आ रहा था जो कि 20% कैशबैक आपको दे रहा था हर रिचार्ज में, जिसका नाम था Jio mart 20% cashback offer. तो इस ऑफ़र को फाइनली jio की तरफ से बंद कर दिया गया है। तो ऐसे में जब ये ऑफ़र बंद हो गया है तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा सवाल भी हमारे मन में उठते हैं कि क्या ये ऑफ़र फिर से आएगा कि नहीं, और जो भी इस ऑफ़र के तहत हमें कैशबैक मिला था क्या वो हम यूज कर पाएंगे कि नहीं। तो सारी चीज़ें हम इस वाले वीडियो में कवर करेंगे। तो आप इस वीडियो को लाइक करिए हमेशा की तरह, और हम जल्दी से इस वीडियो को शुरू करें। अब जिन लोगों को नहीं पता कि ये Jio mart 20% cashback offer में क्या-क्या मिल रहा था और कैसे काम कर रहा था, उनको मैं बता दूं कि यहाँ पे एक ऑफर था jio का, जिसमें अगर आप दो सौ रुपये से ऊपर का कोई भी रिचार्ज करते थे तो यहाँ पे आपको दो सौ रुपये तक का कैशबैक मिल रहा था 20% के हिसाब से। तो वो डिपेंड करता था कि आप कौन सा रिचार्ज करते हो और उस रिचार्ज का कितना अमाउंट है उस पर आपको 20% का कैशबैक मिल रहा था, दो सौ रुपये तक ही मिल रहा था। तो ये जो ऑफर था ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर ऑफर था और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया। तो काफ़ी टाइम से ये चीज़ें न्यूज़ में आ रही थी कि ये जो ऑफ़र है वो बंद होने वाला है, लेकिन हमेशा की तरह ये ऑफ़र बंद नहीं हो रहा था। लेकिन फाइनली 29 मार्च को ये ऑफ़र पूरी तरीके से बंद हो गया। मतलब 29 तारीख को जिन लोगों ने रिचार्ज किया उनको तो ये 20% कैशबैक ऑफ़र का बेनिफिट मिला, लेकिन अब आज है 30 तारीख और आज से लेके यहाँ पे ये ऑफ़र शो नहीं कर रहा है। अगर आप माई jio एप्लीकेशन में जाएंगे तो वहाँ पे भी ये ऑफ़र दिख नहीं रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये ऑफ़र जो है ये वापस तो नहीं आने वाला है, वैसे आएगा तो हम आपको बता देंगे, आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। लेकिन जब ये ऑफ़र बंद हुआ तो उसके बाद मेरे मन में भी सवाल उठा कि भाई जो इसमें हमें कैशबैक मिला था क्या हम उसे यूज कर पाएंगे कि नहीं। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे माई jio एप्लीकेशन को ओपन किया और वहाँ पे देखा एक रिचार्ज करके, तो वहाँ पे दिखा रहा था कैशबैक और वो कैशबैक यूज भी हो रहा है। तो यानी कि अगर आपके नंबर में कैशबैक पहले से मिल चुका है तो उसका आप यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप 30 तारीख या फिर उससे आगे रिचार्ज करेंगे माई jio एप्लीकेशन से तो आपसे आपको 20% का कोई भी कैशबैक किसी भी प्लान पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। और अगर ये ऑफर एक्सटेंड होता है तो आपको बता दिया जाएगा, तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। बाकी और भी कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। बाय।